मोर पक्षी जितना सुंदर है, जितने सुंदर इसके नाम हैं, उतने ही सुंदर, उतने ही फायदेमंद इसके उपाय हैं। हमारे देवी देवता को भी बहुत प्रिय है मोर पक्षी और इसके पंख। माँ सरस्वती, श्री कृष्ण, माँ लक्ष्मी, इंद्रदेव, कार्तिकेय और श्री गणेश सभी को मोर पक्षी, मोर पंख बहुत ही प्रिय है। और इसी मोर पंख से पौराणिक काल में महर्षि लोग बड़े-बड़े ग्रंथ लिखते थे। कुछ ऐसे उपाय हैं जो अगर आप बुधवार के दिन मोर पंख से करते हैं तो आपके कार्य सिद्ध होते हैं। आपकी घर की आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं है, माँ लक्ष्मी आपसे रूठी हुई है, तो आज बुधवार के दिन रिद्धि सिद्धि और भगवान गणपति जी को प्रसन्न करने के लिए अगर आप मोर पंख का ये छोटा सा उपाय करते हैं तो आपकी सारी परेशानियां दूर होती हैं। आपको करना क्या है, बुधवार के दिन, आज ही के दिन छः मोर पंख लेकर आए और पंख के नीचे हरे रंग का धागा बांध ले। एक थाली में पंख के साथ में छः सुपारियां रखें। गंगा जल छिड़कते हुए 21 बार इस मंत्र का जाप करें। ओम बुधे नमः जगह स्थापय स्वाहा मंत्र का जाप करना है 21 बार और मोर पंख आपको सुपारी के साथ में भगवान गणपति जी को समर्पित करना है और आपकी जो मनोकामना है वो आप बोलिए और आपके जो कार्य है ना वो ज़रूर पूर्ण होंगे। आज ही के दिन आपको रात्रि में ये उपाय करना है। फिर मिलती हूँ इस तरह उपाय जानकारी के साथ में, तब तक के लिए राधे राधे।